साहारा प्रोपर्टी 50 यूट्यूब चैनल साहारा प्रोपर्टी 50 यूट्यूब चैनल पर है मेरा इस नाम से और साथियों जैसे के मैंने बहुत वीडियो में अपनी बात बताई और जताई है और आपको बहुत सारी कुछ देखने मों मिल जाएगी और भी अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको धामपूर में सो ड्याड़ सो जगह पर मकान दुकान पिलोड़ जो है तो देखने मों मिलेंगे नगीने में भी ऐसी है धरदून है हम आपका हल दोर है तो पूरा है लग बग और दूर तक है मेरा काम यह मेरा खास यूट्यूब पर वीडियो बना कर डालना है लोगों की सहमत्य के अनुसार उनका इंटर्वियो किसना किसी वीडियो में लेता है और मैं आज इसक्त भाजान मैं धामपुर में हूं धामपुर में सुगरमिल कलोनी का नाम परोपर क्या हूँ बताता है अभी और यह एक प्लोट है और यह तीन रास्तों का है एक रास्ता इसके पेसे गए देख़़ए ब्राबर किया है जो किसना भी बताता हूं मैं इन लोगों से बात करा दूँ आपके में जो एकजार गज है ये बड़ा गेट है ये बहुत अच्छी जगाह है बहुत शांदर बहुत बढ़े हैं मौक्य की जगाह है भी बड़ा प्रोजेक्ट अबना भी हमला सकते हैं अब बिकरि के लिए है और जो इनके श्वामी है पर लोट के स्वामी जो है आप उनके नंबर बढ़ें मैं में बात करें मैं डालेक्ट बात करुआ रहा हूं आपको और मैंने पास ही बेठे हैं जी ये सारे हंदुस्तान मे आपके आवाज जाएगी यह आदाब है सब आदाब मैं कहा रहा था एक तो आप अपने ना मता दो बिम्लेश कुमार जी इसको अब बारा डबल शिक्स-9468 यह कितने गज़ का अपलोड आपका एक हजार गज़ का बेच रहे इसको अच्छा लेने वाला कोई भी हो सकता है आ मैं मैं मैंका बहुता बश्रव नहीं जी इसमें आपके जनरल बात है कोई भी ले अच्छा इसकी यहां पहुंचने के लिए आजमी इस तरफ साना आसान रहेगा यह मुरादवार जो है तो यह पुलिस चौक की जो है शुगर मील की जी जी इस से आजाब है और शुगर मील जो की तरफ जाके जी तो मुन्ना देवी से राश्टा गया सिवारा रोड पर उससे केमिकल रोड है और पुष्पनिकेतन स्कूल जो सामने है उसके सामने चार दिवारी हुई भी है और बड़ा गैट लगा है बाकि मैं इतनी बात भाईया से बताने थी आप आप समझ गए को यह इसमें धिये में अपनी दरफ से कर रहा हूं जो भी माली होता है मैं उनकी वीडियो डालता हूं और बीदी आपके पास आ और आपकर आपके अबहों हम जर ना हो तो बढ़ा है तो इनके बाट जिए मैं के नम आपकी अचिनिक है तो आपको कि नहीं का नाम आपकी न तो आपके नबर पर भी कॉल आएगी या मैं भेजूगा तो आपको किसी दिखाएंगे लाके बिल्कुल तो अपने नमर बता भाईजान तो आपको यह दिखाने के लिए कितना बढ़ है यह बहुत ही शांदर चार दिवारी यह यह दिवार तो आपके नहीं होने कि ना नहीं हम अरे बढ़ देखो साथियो कई बार प्लोट लेने में नाप तोल के वाले में रगड़ बाजी होती है तो भाईया जी ने बताया है कि जो दिवार है जो कॉलम लगा इसमें है यह दिवार शुरू इस बनावाए भी है ने चारों और है ना इसके स्वामी यह खुद ही है जो आप भाई लेगा वो इसको भी दिवार में सब कुछ ऐसी मिलेगा अच्छी बात और यह है कि इसमें मिट्टी भराव का बिलको भी मेटर नहीं है देखिए यह रही रोड सामने आपके है ना और मैं दिखा दूंगा तो इसकी मर्जी की बात है ने वो तो खुदान में भी निकलाती है तो कुछ मिलाकर कितना बढ़ी है मौका है कि कि तीन तीन रास्ते हो गए यह मकान है यह मकान के दिवार के बीच में रास्ता में बाहर से दिखाता हूं आपको अभी देखिए जैसा कि मैंने बताए कि सड इन दिवार कि अब इस दिवार से फिर यह इतना ही चोड़ा रास्ता पकी रोड रास्ता सीधा शिवार वाले रोड पर पास करता है बीच में अगल वगल दोनों साइड नों कुछ रास्ते हैं जाने के क्लोने इस मोलेया कटी हुए यह बहुत शांदर और यह भी आगे जा बहुत बढ़े मौकी कि वह है यह जो दिवार है पुष्प निकेतन स्कूल जो है उसकी दिवार है पास में है जो भी आद भी जो भी हम बनाएगा अपने बंगला बनाए कोटी बनाए को फेक्षी लगाए कुछ और काम करना है नो प्रोल्म बढ़े मोका है बहुत अच्छ नहीं है अधिन बदेखे श्रीमान जी यह रहा गेट जबाएगे ख़ड़ी है और यह रहा यहां तब पिलोट की पिलोट यह जए जब दरवाजे खोलो इदर कुछ तरफ तीन रास्ते कहीं को भी दरवाजे खोज़ते हैं आप इन्हों रास्ते हैं बोंडरी अपनी है और यह होगी आपका फोड़ा रास्ता और यह रास्ता भी सीधा आपका पार कर गया जबार जबी है इस रहें और तो आप चले जाएंगे सिधा मिल वारी रोट पर कि शांतियों इस कलोनी का नाम पूल बाक कलोनी इसको संगर मिल के पास वारी कलोनी बोलते हैं और फुल बाग कलोनी है हर तरह से देखें बच्चे आ रहे हैं इसको मैंनकेट के तरह चाहिए दूसरा वारा रहा है चलिए बच्चे पढ़का रहे हैं यह बड़े मौक्के की जमीन है बहुत अच्छा प्लोट है बहुत शांदर प्लोट है जो साथी लेना चाहें मैं मास्तर स्रावत सेन सहरा प्रोपर्टी 50 यूट्यूब चैनल अब मेरे नंबर पर बात कीजिए चाहे बड़े नंबर एक बार बता है यह हम पार दरसीता है अमारे काम में वीडियो बनाते हैं यूट्व पर डालते हैं यूट्व चैनल है साहरा प्रोपर्टी 50 आप भी और साती हो अगर आपको अपने को मकान दुकान प्रोट का वीडियो बना करें लबानी है तो मुझे बताईए मैं आपके लिए आजिर हूँ तस पर थेंक्यू थेंक्यू थेंक्यू